नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। जमीन घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत गिरफ्तार हेमंत सोरेन और आर्किटेक्ट विनोद सिंह के बीच चैटिंग होने का ईडी ने दावा किया है। जांच एजेंसी ने कोर्ट में हेमंत सोरेन और आर्किटेक्ट विनोद सिंह के बीच पाँच सौ उनचालीस पेज के व्हाट्सएप चैट होने की बात कही। इसके कुछ पेज कोर्ट में भी पेश किए। यह चैट ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर लेन देन से संबंधित है। कई गोपनीय सूचनाएं भी हैं। यही नहीं, इसमें झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल कई अभ्यर्थियों के एडमिट कार्ड भी शेयर किए गए हैं। इस बीच हेमंत सोरेन की रिमांड पाँच दिन और बढ़ा दी गई है। ईडी ने अपनी रिमांड पिटीशन में कहा है कि जिस मोबाइल से विनोद और हेमंत के बीच चैटिंग हुई, वह मोबाइल पेश करने के लिए कहा था, लेकिन हेमंत सोरेन ने वह मोबाइल ईडी को नहीं दिया। पाँच दिन की रिमांड खत्म होने के बाद बुधवार को ईडी ने उन्हें पीएमएलए कोर्ट में पेश किया था, जहां ईडी ने सात दिन की और रिमांड मांगी। कोर्ट ने पाँच दिन की रिमांड मंजूर की है। ईडी ने कोर्ट को बताया कि विनोद सिंह ने हेमंत को जो व्हाट्सएप चैट भेजा था, उसमें बिरसा मुंडा जेल अधीक्षक पद पर नरेंद्र प्रसाद सिंह और सेंट्रल जेल हजारीबाग में अधीक्षक पद पर जितेंद्र कुमार की पोस्टिंग के लिए पिचहत्तर लाख रुपए का ऑफर दिया गया था। चैट में पता चला कि विनोद ने डीसी की पोस्टिंग के लिए भी पैरवी की थी। विनोद ने 26 जून 2020 को भी कई लोगों के ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए हेमंत को मैसेज भेजा। इसमें विनोद ने जेएसएससी के तत्कालीन डिप्टी सेक्रेटरी रविराज शर्मा को आरटी हजारीबाग का सेक्रेटरी या रांची नगर निगम का एएमसी बनाने के लिए कहा था। 26 जून को ही उसने डीआरडीए के ज्वाइंट सेक्रेटरी मोहम्मद हैदर अली को डीडीसी लातेहार बनाने की पैरवी भी की थी। ईडी ने रिमांड पिटीशन में कहा कि पूछताछ के दौरान हेमंत सोरेन के सामने बड़गाई अंचल के राजस्व उपनिरीक्षक भानु प्रताप के मोबाइल से मिले आठ दशमलव छियालीस एकड़ जमीन के साक्ष्य को रखा गया, लेकिन उन्होंने पूछताछ में सहयोग नहीं किया और सही तथ्यों को सामने नहीं लाया। फरियादों की जिस आठ दशमलव छियालीस एकड़ जमीन पर अवैध तरीके से कब्जे की कोशिश मामले में हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया गया है, उस पर हेमंत का कब्जा था, इसकी पुष्टि हो चुकी है। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।